तो अभी तक आपके पास बाईस प्लेयर हैं, ठीक है। अब इस बाईस प्लेयर को आपको तीन पार्ट में डिवाइड कर देना है, ठीक है। यहाँ पे फर्स्ट पार्ट हो गया, ये सेकंड पार्ट और ये थर्ड पार्ट। फर्स्ट पार्ट में आपको वो प्लेयर रखना है जिनका सिलेक्शन परसेंटेज क्या हो, सेवेंटी परसेंट से ऊपर हो, ठीक है। सेकंड वाले पार्ट में आपको वो प्लेयर रखना है जिनका सिलेक्शन परसेंटेज क्या हो, सेवेंटी परसेंट से।
हेलो फ्रेंड्स, मैं सुधीर आपका अपने यूट्यूब चैनल एस Cricket में स्वागत करता हूं। तो दोस्तों, इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं I P L के मैच नंबर थर्टीन की, जो कि खेले जाने वाला है दिल्ली कैपिटल्स वर्सेस सी एस के के बीच में। और ये जो मैच है ये मैच विशाखापट्टनम में खेला जाएगा। अगर हम बात करें सी एस के की तो सी एस के अपना दोनों ही मैच जीत के आ रही है। अगर वही बात करें हम दिल्ली कैपिटल्स की तो ये दोनों का दोनों मैच अपना हार के आ रही है। विशाखापट्टनम की अगर हम बात करें तो यहाँ पे जो इंटरनेशनल मैचेस होते हैं टी ट्वेंटी, वहाँ पे जो है स्कोर बहुत छोटा देखा जाता है। बट अगर वहीं हम I P L के इनकाउंटर्स की बात करें तो यहाँ पे हाई स्कोरिंग इनकाउंटर होता है। अगर पिछले साल के I P L के कुछ स्टैट्स उठा के देखेंगे तो इस वीडियो में मैं आपको कंप्लीट ये जानकारी देने वाला हूँ। साथ ही साथ में हम डिस्कस करने वाले हैं कि ये जो आपके सी एस के की जो टीम है, इन टीम से इन टीमों में आपको कौन सी ऐसी टीम हो, कौन से ऐसे प्लेयर्स हैं जो आपको जो है बहुत ज़्यादा बेनिफिट दे सकते हैं। अगर फिक्स प्लेयर्स की हम बात करें इस टीम में तो सबसे ज़्यादा अगर इंपॉर्टेंट और फिक्स प्लेयर होंगे तो वो हैं खुद ही कैप्टन ऋतुराज गायकवाड़, रचिन रविंद्र लगातार दोनों ही मैच में अच्छे फॉर्म में थे, ठीक है। डैरिल मिचेल ये भी एक अच्छे फॉर्म में हैं और अच्छे आ, आ, अच्छे यहाँ पे फिक्स प्लेयर हैं इनके टीम्स के, ठीक है। शिवम दुबे ये भी एक अच्छे फिक्स प्लेयर हैं, ये भी तगड़े ही फॉर्म में हैं, ठीक है। उसके बाद अगर हम बात करें यहाँ पे बॉलर्स की तो आप जो है दीपक चहर को अपनी टीम में फिक्स प्लेयर्स ले सकते हैं। तुषार देशपांडे जो है it's not a bad option, but Tushar Deshpande को फिक्स प्लेयर में कंसिडर नहीं किया जा सकता। बात करते हैं टोटल फिक्स प्लेयर की तो यहाँ पे दो हो गए, एक तीन हो गया, एक चार हो गया, एक पाँच हो गया। पाँच जो है वो सी एस के से फिक्स प्लेयर हैं। इन पांच फिक्स प्लेयर में से कौन से वो तीन से चार प्लेयर होंगे, तीन से चार प्लेयर जिनको हम अपने ड्रीम टीम का पार्ट बनाएंगे, अपने जी एल का पार्ट बनाएंगे, ठीक है। वो चीज़ आपको जो है इस वीडियो को उस ये चीज़ जानने के लिए इस वीडियो को पूरा ही देखना पड़ेगा, तभी जो है स्टैट्स के अकॉर्डिंग हम हमें ये आइडिया चलेगा कि किसको हमको ड्रॉप करके चलना है और किसको जो है हमको अपनी टीम में रखना है, ठीक है। वैसे ही अगर दिल्ली कैपिटल्स की बात किया जाए तो मिचेल मार्श, डेविड वार्नर और ऋषभ पंत खुद, ठीक है, और जो है आपके यहाँ से आंद्रे नोकिया जो लास्ट मैच में बेहतरीन पारी बेहतरीन आप कह सकते हैं बॉलिंग किए थे, ठीक। और यहाँ से अक्षर पटेल ये भी आपके फिक्स प्लेयर हैं, ठीक। तो इस टीम में भी दो, एक तीन, एक चार और एक पांच फिक्स प्लेयर हैं। और पा, इन पांच फिक्स प्लेयर फिक्स प्लेयर में से किसको आपको अपनी टीम में रखना है और किसको आप ड्रॉप करके चल सकते हैं, ये चीज़ आपको कंफर्मली जाननी पड़ेगी, ठीक है। तो बने रहेगा इस वीडियो में, हम डिस्कस करेंगे ही, सब कुछ डिस्कस करने वाले हैं। साथ ही साथ मैं आपको इस वीडियो में ये भी बताने वाला हूँ कि पिच रिपोर्ट क्या होने वाली है, हेड टू हेड रिकॉर्ड्स क्या हैं, पॉसिबल प्लेइंग इलेवन क्या होने वाली है, प्लेयर स्टैट्स क्या हैं, प्लेयर बैटल क्या होने वाला है और कैप्टन और वाइस कैप्टन कौन कौन से जो हैं वो प्रबल दावेदार होंगे प्लेयर कैप्टन और वाइस कैप्टन के। साथ ही साथ वो कौन से ऐसे फिक्स प्लेयर हैं और कौन से ऐसे ट्रम्प प्लेयर हैं जिनको हमको अपनी टीम में रखना चाहिए और जिनको हमको अपनी टीम से ड्रॉप करके चलना चाहिए। अकॉर्डिंग टू सिलेक्शन परसेंटेज आपको किस तरीके से अपनी टीम बनानी है ये भी मैं आपको इस वीडियो में समझाने वाला हूँ, तो बने रहिएगा इस वीडियो पे। अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं दोस्तों तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, इस वीडियो को लाइक कर दीजिए अभी के अभी ताकि मुझे मोटिवेशन मिले। और अभी तक अगर आप मेरे टेलीग्राम चैनल ज्वाइन नहीं हुए हैं तो जाइए उसको ज्वाइन कर लीजिए। ज्वाइन करने का सिंपल रास्ता है, इसी वीडियो के नीचे आपको यहाँ पे मोर का ऑप्शन दिख रहा होगा, मोर के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे तो टेलीग्राम का लिंक दिखेगा, टेलीग्राम के लिंक पे क्लिक करेंगे यहाँ पे तो ज्वाइन का बटन आएगा, आप जाके सिंपली ज्वाइन हो सकते हैं, ठीक है। ज्वाइन होने का फ़ायदा क्या है, ये जो पीडीएफ है जिस पीडीएफ के साथ मैं एक्सप्लेन कर रहा हूँ ये मैं वहाँ पे प्रोवाइड करता हूँ। साथ ही साथ आपको जीएल और एसएल की टीम भी प्रोवाइड करूँगा। उसके बाद आपको जो है ये भी प्रोवाइड करूँगा कि पिच रिपोर्ट क्या होने वाली है, कितना डिग्री वहाँ पे जो है घुमाव है, कितना बाउंस है, ये सब कुछ जो है इन साइड मैं आपको पिच रिपोर्ट का वहाँ पे पोस्ट करता हूँ। और छः बज के पचास मिनट पर वहाँ पर मैं लाइव भी आता हूँ ताकि मैं आप लोगों से कनेक्ट हो सकूँ, आप लोगों की क्वेरीज ले सकूँ और अकॉर्डिंग टू क्वेरीज मैं जो है उसका रिप्लाई कर सकूँ, किस प्लेयर को लेना चाहिए, किस प्लेयर को ड्रॉप करके चल सकते हैं, ये सारी चीज़ें हम वहाँ पे डिस्कस करते हैं। तो जाइए उसको ज्वाइन हो जाइए। आइए देखते हैं इस ग्राउंड का स्टैट्स और समझने की कोशिश करते हैं। अभी तक यहाँ पे तेरह मैच हुआ है, तेरह मैच में छह मैच बैटिंग फर्स्ट करने वाली टीम जीती है और सात मैच जो है वो बैटिंग सेकंड करने वाली टीम जीती है। वहीं स्कोरिंग पैटर्न की बात करें तो छह बार जो है डेढ़ सौ से नीचे रन बना है, ठीक है। लेकिन ये आईपीएल का आईपीएल में नहीं है, आपको मैं अभी दिखाता हूँ, ठीक है। आईपीएल के रिसेंट मैचेस में नहीं है। एक सौ पचास से लेके एक सौ उनहत्तर के बीच में दो बार रन बना हुआ है, ठीक है। एक सौ सत्तर से एक सौ नवासी के बीच में तीन बार और एक सौ नब्बे से ऊपर दो बार रन बन चुका है। हाई स्कोरिंग एवरेज स्कोरिंग की बात करें तो एक सौ साठ से एक सौ अस्सी रन के बीच में होता है। हाईएस्ट टोटल की बात करें तो दो सौ छह रन है और लोवेस्ट जो है यहाँ पे बानवे रन है। बात कर लेते हैं कुछ मैचेस की ताकि आपको जो है एक क्लियर ऑफ थॉट्स हो जाए, क्लियर ऑफ आइडिया हो जाए, जिसके लिए आप जो है यहाँ तक अभी तक मेरा वीडियो देख रहे हो, ठीक है। तो इन चार डेमो जो है यहाँ पे चार मैचेस लिया है एज एग्जाम्पल। इन चार मैच में सबसे ज़्यादा इंटरेस्टिंग क्या है भाई, सबसे ज़्यादा इंटरेस्टिंग है यहाँ पे मिले हुए विकेट, ठीक है। आप देखिए पेसर को यहाँ भी छः विकेट मिला है, यहाँ दस विकेट मिला है, यहाँ आठ विकेट मिला हुआ है, यहाँ पे आठ विकेट मिला। वहीं स्पिनर की अगर हम बात करें तो यहाँ पे सात विकेट है, यहाँ चार विकेट है, यहाँ जीरो विकेट है और यहाँ पे पाँच विकेट है। टोटल अगर हम विकेट्स की बात करें यहाँ पे तो तीस विकेट गिरा हुआ है यहाँ पे मिला हुआ स्पिनर को और सॉरी फास्टर को, और सोलह विकेट मिला हुआ है यहाँ पे स्पिनर्स को, ठीक है। बात कर लेते हैं यहाँ पे कि आ, कितने रन बनते हैं। तो पहला ये पहला मैच है जिसमें
डीसी ने बनाया एक सौ सैंतालीस रन नौ विकेट के नुकसान पे, सीएसके उसको चेस कर दी एक सौ इक्यावन बनाई चार विकेट के नुकसान पे, ठीक है। यहाँ भी भी एक नॉर्मल सा स्कोर बना है, फिर यहाँ पे एक थोड़ा हाई स्कोरिंग, यहाँ पे भी थोड़ा हाई स्कोरिंग और यहाँ पे भी थोड़ा हाई स्कोरिंग। लेकिन मुद्दे की बात यह है कि यहाँ पे आठ विकेट गिरा हुआ है, यहाँ भी आठ विकेट गिरा हुआ है। चीज़ों को समझने की कोशिश करिएगा थोड़ा। यहाँ चार विकेट गिरा हुआ है, यहाँ भी चार विकेट गिरा हुआ है, ठीक है, बारह ओवर में यहाँ पे, और यहाँ भी देखिए चार विकेट गिरा हुआ है और यहाँ आठ विकेट गिरा हुआ है। यानी सेकेंड इनिंग में हमेशा विकेट गिरता है और सेकेंड इनिंग में अच्छा खासा जो है विकेट गिरता है, इतना याद रखिए। विकेट यहाँ गिरते हैं, रन बनता है लेकिन यहाँ पे विकेट गिरता है। तो इस चीज़ को समझने की कोशिश करिएगा कि आपको ज़्यादा से ज़्यादा अपनी टीम में पेसर्स ऑलराउंडर लेके चलना है और वो पेसर्स ऑलराउंडर किस टाइप के होने चाहिए उसके लिए ये चीज़ आपको देखनी बहुत ज़रूरी है कि लेफ्ट आर्म फास्ट बॉलर को कितना विकेट मिला हुआ है अभी तक, सोलह विकेट मिला हुआ है फर्स्ट इनिंग में और ग्यारह विकेट मिला हुआ है सेकेंड इनिंग में। लेफ्ट आर्म स्पिनर की अगर हम बात करें तो फर्स्ट इनिंग में इक्कीस विकेट है और अठारह विकेट है जो है सेकेंड इनिंग में। राइट आर्म फास्ट बॉलर की बात करें तो फर्स्ट इनिंग में एक सौ तेईस विकेट है और सेकेंड इनिंग में एक सौ पच्चीस विकेट है। और राइट आर्म स्पिनर की बात करें तो फर्स्ट इनिंग में संतावन विकेट है और सेकेंड इनिंग में आपके पैंसठ विकेट मिला हुआ है। तो इस तरीके का कुछ जो है अभी तक रहता है स्टैट्स, ठीक है। I hope कि सारी चीज़ें आपकी क्लियर हो गई होंगी। अगर नहीं क्लियर है तो भाई कमेंट सेक्शन में कमेंट करिए कि क्या चीज़ नहीं क्लियर है, अगली वीडियो से मैं वो एक्सप्लोर करने की कोशिश करूंगा, ठीक है। टोटल अगर मैचेस की बात करें हम इन दोनों टीमों के बीच में तो अभी तक उनतीस मैच खेले गए हैं, ठीक है, जिसमें से उन्नीस बार सीएसके जीती है और दस बार जो है आपकी दिल्ली कैपिटल्स जीती हुई है। दिल्ली कैपिटल्स अपना दोनों मैच हार के आ रही है और चेन्नई जो है अपना दोनों मैच जीत के आ रही है। ऑलरेडी मैंने स्टार्टिंग में आपसे डिस्कस कर लिया है। बात कर लेते हैं प्रॉपर प्लेइंग इलेवन की। अगर दिल्ली कैपिटल्स की हम बात करें तो इसमें सबसे पहले आपको डेविड वार्नर और मिचेल मार्श जो है ओपनिंग करते हुए दिखेंगे। फिर रिकी भुई आते हैं, ऋषभ पंत आते हैं, स्टब आते हैं, अभिषेक पूरन आते हैं, ठीक है, अक्षर पटेल आते हैं, सुमित आते हैं, कुलदीप, मुकेश और नोकिया। ये है प्रॉबल प्लेइंग इलेवन जो कल के मैच की है। इसमें कुछ भी चेंज होता है तो वो आपको टेलीग्राम चैनल पे पोस्ट कर दिया जाएगा, तो जाइए टेलीग्राम चैनल भाई ज्वाइन हो जाइए, वहाँ पे ज़्यादा आपको बेनिफिट मिलने वाला है। बात कर लेते हैं कि इनमें से कौन से ऐसे फिक्स प्लेयर हैं, ठीक है, जिनको अपने को ड्रॉप करके चलना है। बाकी डेविड वार्नर, मिचेल मार्श, ठीक है, और यहाँ पे आपके अक्षर पटेल, कुलदीप यादव, आंद्रे नोकिया, एक दो तीन चार पाँच और ऋषभ पंत खुद छः छह प्लेयर है। इन छह प्लेयर में से आपको कितने प्लेयर लेना है, चार प्लेयर लेना है। तो चार प्लेयर वो कौन से होंगे उसके लिए आपको उनका स्टैट्स देखना पड़ेगा, उनका रिसेंट फॉर्म देखना पड़ेगा, हेड टू हेड फॉर्म देखना पड़ेगा, वेन्यू पे क्या स्कोर है, ओवरऑल आईपीएल में क्या स्कोर है, ठीक है, ये सारी चीज़ें हम डिस्कस करने वाले हैं। तो बने रहेगा इस वीडियो में, ठीक है, शुरू से लेके लास्ट तक। इसीलिए मैं बोला हूँ कि लास्ट तक देखिएगा, आपको डिसअपॉइंटमेंट नहीं मिलेगी बिल्कुल भी। स्टार्टिंग ओवर की बात करें हम तो यहाँ पे पहला और तीसरा और छठा ओवर फेंकते हैं खलील,
ठीक है। मुकेश कुमार फेंकते हैं दूसरा और चौथा ओवर, नोकिया फेंकते हैं पांचवा ओवर, ठीक है। तो यहाँ पे सबसे ज्यादा अगर विकेट मिलने के चांसेस देखा गया है तो खलील को मिलता है, ठीक है। मुकेश यादव को एक से दो विकेट हर एक मैच में अगर मान के चलें तो आप मिल जाएगा, लेकिन खलील जब विकेट लेते हैं तो भाई तीन से चार विकेट लेता है, ठीक है, और ये भाई रीढ़ की हड्डी तोड़ देता है, ठीक है। डेथ ओवर की बात करें तो मुकेश यादव फेंकते हैं सोलहवां और उन्नीसवां ओवर, कुलदीप फेंकते हैं सत्रहवां ओवर और नोकिया फेंकते हैं अट्ठारहवां और बीसवां ओवर, ठीक है। तो इसमें से सबसे ज़्यादा अगर विकेट मिलने की प्रोबेबिलिटी है तो वो हो जाती है आंद्रे नोकिया की, क्योंकि इनके पास वो रफ्तार है, इनके पास वो पेस है जिसके दम पे ये जो है विकेट ले लेते हैं। अब हम बात कर लेते हैं वहीं बैट्समैनों की, ठीक है। तो बैट्समैनों में यहाँ पे एक स्लाइड I think बैट्समैनों में यहाँ पे डेविड वार्नर डेविड वार्नर आते हैं ओपनिंग करने के लिए। इक्यानवे परसेंट सिलेक्शन रेशियो है, उनचास रन लास्ट मैच में बनाया था, उसके पहले उनतीस रन बनाया था। हेड टू हेड में बात करें तो बत्तीस का एवरेज है, वेन्यू पे पचास का एवरेज है, जी एल की टीम में ये इन है अपने, ठीक है, इनको लेके ही चलना है। मिचेल मार्श, ठीक है, तेईस रन बनाया था लास्ट मैच में, बीस रन बनाया था उसके लास्ट मैच में। हेड टू हेड मैच की बात करें तो चार इनिंग में चौदह का एवरेज है, वेन्यू पे अभी तक खेला नहीं है, ठीक है, पचासी का इनका सिलेक्शन परसेंट है। जी एल की टीम में मैं इनको ड्रॉप करके चलने वाला हूं, जी हाँ, जी एल की टीम में मैं इनको ड्रॉप करके चलने वाला हूं। वही नंबर तीन और नंबर चार की बात करें तो रिकी भुई लगातार फ्लॉप होते जा रहे हैं, सिलेक्शन परसेंटेज तीन परसेंट है, तो जी एल की टीम में आप रिकी भुई को भी ड्रॉप करके चल सकते हैं, ठीक है। देखते हैं कि आगे इनको चांस मिलता है कि नहीं मिलता है, कंफर्म प्लेइंग इलेवन में होते हैं कि नहीं होते हैं, ये आपको टेलीग्राम चैनल पे पोस्ट कर दूंगा मैं, ठीक है। ऋषभ पंत की बात करें तो इक्यानवे परसेंट सिलेक्शन रेशियो है भाई, ठीक है। क्यों इक्यानवे परसेंट सिलेक्शन रेशियो है, उसका जीता जागता जो है उदाहरण इसलिए है क्योंकि महेंद्र सिंह धोनी बहुत ही नीचे आते हैं, ठीक है, बहुत ही नीचे आते हैं बैटिंग करने के लिए, इसलिए जो है लोग इनको बहुत ज़्यादा सेलेक्ट करने कर रहे हैं। रिसेंट फॉर्म की बात करें तो अट्ठाईस अट्ठाईस जो है रन लास्ट मैच में बनाया था, उसके पहले अठारह रन बनाया था। हेड टू हेड मैचेस की बात करें तो छियालीस का एवरेज है, वेन्यू पे उनतीस का एवरेज है, तो जी एल में आप इनको ट्राई कर सकते हैं क्योंकि एम एस धोनी जो है बहुत नीचे बैटिंग करते हैं, इसलिए कुछ ज़्यादा फॉर्म मतलब कुछ ज़्यादा सोचना ही नहीं है। क्रिस्टन स्टब की बात करें तो लास्ट मैच में चौवालीस रन, उसके मैच में पाँच रन, तो स्टब मुझे ऐसा लगता है कि धोनी की रणनीति के अकॉर्डिंग जो है ये नहीं चलने वाले हैं, इसलिए जो है मैं इनको ड्रॉप करके चलने वाला हूँ। अभिषेक पूरन को हो सकता है कि मैं अपने टीम में लूँ, क्योंकि फाइनल टीम आपको टेलीग्राम चैनल पे मिलेगी, तो जाके टेलीग्राम चैनल ज्वाइन हो जाइएगा। अक्षर पटेल को कल के मैच के लिए जी एल में आप ट्राई कर सकते हैं, एज अ बॉलर ट्राई करिएगा, बैट्समैन तो ट्राई करने की मेरी हिम्मत नहीं है, लेकिन बॉलर ही ट्राई करूंगा क्योंकि एक से दो विकेट अगर मुझे चाहिए मेरे रणनीति के अकॉर्डिंग तो मैं इनको ट्राई करूंगा। सुमित कुमार की बात करें तो इनको मैं ड्रॉप करके चलने वाला हूँ कल के मैच के लिए। वहीं अगर हम बात करें कुलदीप की, ठीक है, कुलदीप यादव की, तो चाइना मैन है, एक से दो विकेट तो लपेट ही देता है ये इंसान, तो जी एल की टीम में आप इनको ट्राई कर सकते हैं। मुकेश कुमार को जो है मैं मेरा मानना है कि अगर मुकेश कुमार को मैं लूंगा तो मैं इनको कैप्टन या वाइस कैप्टन बना के रहूंगा, ठीक है, अगर नहीं लूंगा तो इनको सारी ही टीम से ड्रॉप करने वाला हूं, ठीक।
आंद्रे नोकिया को कल के कल के मैच में गट फीलिंग है भाई कि ये विकेट मिलेगा, मेरी गट गट फीलिंग कर रही है। खलील को भी कल के मैच में विकेट मिलने वाला है, ऐसा मुझे प्रतीत हो रहा है। रिसेंट फॉर्म की बात करें तो एक विकेट है, दो विकेट है, कल के मैच में ये दो से तीन विकेट हो सकता है कि इनका हो, ठीक है, दो विकेट हॉल तो होना ही चाहिए। अब हम बात कर लेते हैं चेन्नई की। तो चेन्नई में प्रॉबल प्लेइंग इलेवन सबसे पहले डिस्कस करते हैं कि जो है प्लेइंग इलेवन में आते हैं ऋतुराज गायकवाड़ और रचिन रविंद्र जो है बिल्कुल तगड़े ओपनर, ठीक है। नंबर तीन पे आते हैं अजिंक्य रहाणे, नंबर चार पे डैरिल मिचेल, नंबर पाँच पे जो है शिवम दुबे, नंबर छः पे और रविंद्र जडेजा, नंबर सात पे समीर रिजवी, नंबर आठ पे महेंद्र सिंह धोनी, नंबर नौ पे जो है दीपक चहर, नंबर दस पे मुस्तफिजुर रहमान, नंबर ग्यारह पे देश पांडे। सबसे ज़्यादा और सबसे इंपॉर्टेंट खिलाड़ी कल के मैच के लिए मुझे ऐसा लग रहा है कि ऋतुराज गायकवाड़ और दीपक चहर होने वाले हैं, ठीक है। इनको तो मैं अपनी टीम में जरूर रख के चलने वाला हूं। साथ ही साथ डैरिल मिचेल को भी आप जो है मैं अपनी टीम में रखूंगा, ठीक है। डैरिल मिचेल को भी अब मैं अपनी टीम में लेके चलने वाला हूं। तो आइए देख लेते हैं कि किस तरीके से आप हमें जो है अपनी टीम अपने बैट्समैनों को लेना है और किस तरीके से हमें अपने बैट्समैनों को और फिक्स प्लेयर को ड्रॉप करना है। बात कर लेते हैं स्टार्टिंग ओवर की। तो स्टार्टिंग ओवर में दीपक चहर फेंकने आते हैं, पहला, तीसरा और पांचवा ओवर फेंकते हैं, ठीक है। मुस्तफिजुर की बात करें तो ये जो है दूसरा ओवर फेंक फेंकते हैं। तुषार देशपांडे की बात करें तो चौथा और छठवां ओवर फेंकते हैं ये, ठीक है, चौथा और छठवां ओवर फेंकते हैं। तो सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट कि अगर दीपक चहर को आप ले रहे हो अपनी टीम में, ठीक है, और ये उम्मीद कर रहे हो कि ये स्टार्टिंग में ब्रेक ब्रेक थ्रू दिलाएं, ठीक, तो आपको ऊपर दिल्ली कैपिटल्स के जो डेविड वार्नर हैं, मार्श हैं, ठीक है, रिकी भुई हैं, इनमें से किसी एक को ही आपको अपनी टीम में लेके चलना होगा, ठीक है, बाकी सबको ड्रॉप करके चलना होगा, इतना क्लियर है, ठीक है। डेथ के ओवर की हम बात करें अगर तो देश पांडे सोलहवां ओवर फेंकते हैं, मुस्तफिजुर रहमान सत्रहवां और उन्नीसवां ओवर फेंकते हैं, और जो है पथिराना अठारहवां और बीसवां ओवर फेंकते हैं। तो पथिराना और मुस्तफिजुर रहमान को आप जो है अपनी टीम में रख सकते हैं एज अ डेथ बॉलर, ठीक। क्यों अगर मान लीजिए डीसी पहले बैटिंग कर रही है ना, तो मुस्तफिजुर रहमान और पथिराना को आप जरूर अपनी टीम में रखिएगा, क्योंकि डेथ ओवर में इनको विकेट मिलता ही मिलता है। ये चीज़ें मैंने देखी हैं, ये चीज़ें मैंने ऑब्जर्व की हैं। ऋतुराज गायकवाड़ की बात करें तो पचासी परसेंट सिलेक्शन रेशियो है भाई, पचासी परसेंट। रिसेंट फॉर्म की बात करें तो छियालीस रन बनाया था लास्ट मैच में, पंद्रह रन बनाया था उसके पहले। हेड टू हेड मैचेस की बात करें तो चालीस का एवरेज है। तो इसलिए मैं बोल रहा हूँ, इस लिहाज से मैं बोल रहा हूँ कि आप इनको लेके ट्राई करके चलिएगा, क्योंकि ये जब चला चलेगा बंदा ना, वारे नियारे कर देता है, ठीक है। अगर वहीं हम बात करें रचिंद्र रविंद्र की तो लास्ट मैच में छियालीस रन बनाया था, उसके पहले सैंतीस रन बनाए थे, उसके पहले अड़सठ रन है, चौरानवे परसेंट सिलेक्शन रेशियो है, ठीक है। तो आपको भी इनको अपनी टीम में लेके चलना ही होगा, अगर नहीं चलेंगे तो भैया बहुत ज़्यादा गड़बड़ हो जाने वाली है। नंबर तीन की अगर हम बात करें तो यहाँ पे आएंगे अजिंक्य रहाणे, ठीक है, जो लगातार दोनों ही मैच में नहीं चले हैं। हेड टू हेड में पैंतालीस का एवरेज है, वेन्यू पे बावन का एवरेज है, तो जीएल की टीम में ये इस बार इन है मेरे, ठीक है, इस बार इनको लेके चलूंगा। डैरिल मिचेल को इस बार हो सकता है कि मैं ड्रॉप करके चलूं, क्योंकि हो सकता है कि डैरिल मिचेल मेरी स्ट्रेटजी के अकॉर्डिंग जो है वो फिट ना बैठे। तो अगर आप स्टार्टिंग के दो बल्लेबाज अगर ड्रॉप करके चल रहे हो तो अजिंक्य रहाणे और डैरिल मिचेल को ले सकते हैं। अदरवाइज डैरिल मिचेल को आप कल के मैच के लिए ड्रॉप भी करके चल सकते हैं अगर आपकी रणनीति के अकॉर्डिंग जो है ये चीज़ें नहीं बैठ रही हैं तो। लेकिन अगर दोनों को ही ड्रॉप कर दिए आप, अजिंक्य रहाणे को भी ड्रॉप कर दिए, डैरिल मिचेल को भी ड्रॉप कर दिए, या इन दोनों में से किसी एक को ड्रॉप कर दिए, तो आपको शिवम दुबे को लेके चलना पड़ेगा। शिवम दुबे का लास्ट मैच में इक्यावन रन है, उसके पहले चौंतीस रन है, हेड टू हेड में उन्नीस का एवरेज है, वेन्यू अभी तक खेले नहीं है, ठीक है, वेन्यू पे अभी तक ये खेले नहीं है, इसलिए मैं बता रहा हूं आपको। अगर रविंद्र जडेजा की बात करें तो रविंद्र जडेजा को एज अ बॉलर तो अभी तक दोनों ही मैच में देखा गया है कि विकेट नहीं मिला है, ठीक है, और यहाँ भी विकेट मिलने के चांसेस मुझे ज़्यादा लग नहीं रहे हैं, मिलेंगे भी तो एक विकेट से ज़्यादा नहीं मिलने वाला है। दूसरी चीज़ कि इनकी जो है अगर टॉप ऑर्डर चलेगा, टॉप ऑर्डर हमने अगर एज्यूम कर लिया कि चलेगा तो इनकी ज़रूरत नहीं होगी, ठीक है, अगर टॉप ऑर्डर चलेगा तो इनकी ज़रूरत नहीं है, टॉप ऑर्डर अगर नहीं चला तो इनकी ज़रूरत है, और टॉप ऑर्डर नहीं चलेगा उसमें सबसे मोस्टली चांस है कि जब C S K second time second में बैटिंग करेगी ना, ठीक है, सेकेंड टाइम अगर बैटिंग कर रही है सीएसके, तब चांसेस है कि रविंद्र जडेजा जो है ज़्यादा इफेक्टिव हो, ठीक है। इसलिए मैं बोल रहा हूं कि अगर सीएसके सेकेंड इनिंग में बैटिंग कर रही है तो आप रविंद्र जडेजा को जो है अपनी टीम में लेके चल सकते हैं, ठीक है। अब बात कर लेते हैं यहाँ पे समीर रिजवी की। तो समीर रिजवी दस परसेंट सिलेक्शन रेशियो है, दस परसेंट सिलेक्शन रेशियो है समीर रिजवी का। रिसेंट फॉर्म चौदह इकसठ है, ठीक है, हेड टू हेड अभी खेले नहीं है, ठीक है, वेन्यू पे खेले नहीं है, इसलिए मैं इनको ड्रॉप करके चलने वाला हूँ। एम एस धोनी को तो बे बेधड़क मैं ड्रॉप करके चलने वाला हूँ, क्योंकि जो है आजकल ये बहुत नीचे आते हैं बैटिंग करने के लिए, पता नहीं क्या हो गया इनको, ठीक है, थोड़ा तो ऊपर आओ भाई, तब तो मज़ा आएगा बैटिंग देखने में। तुषार देशपांडे दो मैच दो विकेट लास्ट मैच में मारा था, चौदह रन चौदह परसेंट सिलेक्शन रेशियो है, ठीक है। हेड टू हेड मैचेस की बात करें तो यहाँ पे दो इनिंग में एक विकेट है, और वेन्यू पे बात करें तो नौ इनिंग में दस विकेट है, तो जीएल की टीम में आप इनको ड्रॉप करके चल सकते हैं, ठीक है। महेश पथिराना की बात करें तो सॉरी पथिराना की बात करें उन्नीस परसेंट सिलेक्शन रेशियो है और लगातार दो मैच में एक दो विकेट है, तो जीएल की टीम में आप इनको रख सकते हैं। तो ये रही पूरी एनालिसिस मेरी तरफ से दोनों ही टीमों की। अब हम बात कर लेते हैं थोड़ा प्लेयर बैटल्स की। तो player battle is very important thing, ठीक है, बहुत ज़्यादा, ताकि हमें यहाँ से भी एक क्लियर आइडिया मिलता है कि इनको ड्रॉप करके चल सकते हैं। जैसे आप मान लीजिए कि डेविड वार्नर है, ठीक है, अब डेविड वार्नर है, ठीक है, तो दीपक चहर ने इनको सात मैच में दो बार आउट किया है और पथिराना ने एक मैच में एक बार आउट किया है, ठीक, तो इनको लेना चाहिए कि नहीं लेना चाहिए, यहाँ से अभी आपको क्लियर आइडिया मिलेगा, ठीक। ऋषभ पंत की हम बात करें तो नौ मैच में जडेजा ने इनको दो बार आउट किया है। अगर स्टब की बात करें हम, ठीक है, तो दीपक चहर ने इनको दो मैच में दो बार आउट किया है और पथिराना ने जो है इनको एक मैच में एक बार आउट किया हुआ है। तो क्रिस्टन स्टब तो मैंने पहले ही बोला था कि धोनी की रणनीति के आगे जो है थोड़ा नतमस्तक होंगे, मुझे ऐसा लग रहा है। अगर अक्षर पटेल की बात करें तो दीपक चहर ने उनको एक मैच में एक बार आउट किया हुआ है, ठीक है, ऐसा ऐसा जो है इनका प्लेयर बैटल है। अब वहीं हम बात कर लेते हैं सीएसके की तरफ से, तो सीएसके में आप देखिए ऋतुराज गायकवाड़
ऋतुराज गायकवाड़ को नोकिया ने ऋतुराज गायकवाड़ को नोकिया ने चार मैच में दो बार आउट किया, चार मैच में दो बार। हो सकता है कि कल के मैच में भी इनको जो है आउट कर दे। अजिंक्य रहाणे को पांच मैच में दो बार कुलदीप यादव ने आउट किया। शिवम दुबे को मिचेल मार्श ने दो मैच में दोनों बार ही आउट किया है, ठीक है, दो मैच में दोनों बार ही आउट किया है, इसलिए थोड़ा दिक्कत है शिवम दुबे के साथ। अब हम बात कर लेते हैं यहाँ पे रविंद्र जडेजा की। तो मिचेल मार्श ने इनको भी दो मैच में दो बार आउट किया है। एम एस धोनी को कुलदीप यादव ने छह मैच में दो बार आउट किया है। तो रविंद्र जडेजा और शिवम दुबे के लिए तो महाकाल है मिचेल मार्श, ठीक है, ये आउट कर ही देते हैं, ठीक। तो हो सकता है कि कल के मैच में भी आउट करेंगे। फाइनल टीम में क्या होगी और क्या नहीं होगा ये मैं आपको फाइनल टीम में बता दूंगा। तो अभी तक आपके पास बाईस प्लेयर हैं, ठीक है। अब इस बाईस प्लेयर को आपको तीन पार्ट में डिवाइड कर देना है, ठीक है। यहाँ पे फर्स्ट पार्ट हो गया, ये सेकेंड पार्ट और ये थर्ड पार्ट। फर्स्ट पार्ट में आपको वो प्लेयर रखना है जिनका सिलेक्शन परसेंटेज क्या हो, सेवेंटी परसेंट से ऊपर हो, ठीक है। सेकेंड वाले पार्ट में आपको वो प्लेयर रखना है जिनका सिलेक्शन परसेंटेज क्या हो, सेवेंटी परसेंट से नीचे और थर्टी परसेंट से ऊपर, तीस परसेंट से ऊपर, ठीक है। बाकी तीसरे वाले पार्ट में उनको रखना है जिनका सिलेक्शन परसेंटेज क्या हो, तीस परसेंट से नीचे हो, ठीक है। अब यहाँ पे आपको कुछ लिस्ट निकल के आ जाएगी, one two three four five ऐसे करके। यहाँ भी आपको क्या होगा, कुछ लिस्ट निकल के आ जाएगी one two three four five करके, और यहाँ भी आपका क्या होगा, one two three four five करके, ऐसे कुछ लिस्ट बन के आ जाएगी। बाकी अब जब एक बार आपके पास लिस्ट आ गई तो अब ये होगा कि किस किस ग्रुप से कितने प्लेयर लेने हैं, तो वो भी मैं आप इसको कंफर्म कर देता हूँ कि यहाँ से आपको लेना है चार प्लेयर, यहाँ से लेना है आपको तीन प्लेयर, चार प्लेयर, और यहाँ से लेना है आपको तीन प्लेयर। अगर यहाँ से आप चार प्लेयर ले रहे हैं तो यहाँ से आपको लेना है तीन प्लेयर और यहाँ से लेना है आपको चार प्लेयर, ठीक है, यहाँ से लेना है आपको चार प्लेयर। इस तरीके से आपको अपनी टीम बनानी है, ठीक है। बाकी ज़्यादा दिमाग लगाने की ज़रूरत नहीं है। स्टैट्स देखिए, ये टीम लगाइए, बनाइए, ठीक है, और स्टैट्स के अकॉर्डिंग वो छांट लीजिए कौन से प्लेयर होंगे जो आज चलने वाले हैं और इनका सिलेक्शन परसेंटेज क्या है, तो वो किस सिलेक्शन परसेंटेज में लाई करते हैं, वहाँ से हमको क्या करना है, अपनी टीम को पिक करना है और प्लेयर्स को लाके वहाँ पे फिट करते हुए जाना है। तो बनाइए अपनी टीम। अगर ये वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगी हो दोस्तों तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, इस वीडियो को लाइक करिएगा, कमेंट करिएगा, ठीक है। टेलीग्राम चैनल ज्वाइन होना बिल्कुल मत भूलिएगा, वहाँ पे मैं आपके लिए बहुत सारी चीज़ें लेके आता हूँ, ठीक है। तो आज की वीडियो में बस इतना ही दोस्तों, जय हिंद।